लोको पायलट ने पुलिस को बताया, कई बार हॉर्न बजाने पर भी ट्रैक से नहीं हटे। गाजियाबाद में रेलवे ट्रैक पर रील बनाते वक्त हादसा, तीन की मौत। प्रमुख संवाददाता, गाजियाबाद मसूरी एरिया के कल्लूगढ़ी में रेलवे ट्रैक पर ट्रेन की चपेट में आने से दंपति समेत तीन लोगों की मौत हो गई। सूचना के बाद मसूरी पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। डीसीपी देहात ईरा राजा का कहना है कि तीनों की मौत पद्यावत एक्सप्रेस की चपेट में आने से हुई है। ट्रेन के लोको पायलट ने बताया है कि तीनों टैक पर रील बना रहे थे, इसी दौरान हादसा हो गया। मरने वालों की पहचान नदीम 22, जैनब 20 और शकील 22 के रूप में हुई है। मसूरी पुलिस मामले की जांच कर रही है कि आखिर हादसे की वजह क्या है। जैनब अंधेरे में वीडियो बनाया। क्या कहते हैं मनोचिकित्सक? इस घटना के बाद ऐसा करने वाले लोगों की मनोस्थिति के बारे में जानने के लिए एनबीटी ने एमएमजी अस्पताल के मनोचिकित्सक साकेत नाथ तिवारी से बात की। उन्होंने बताया कि आज के समय में जल्दी कामयाबी पाने और मशहूर होने का तरीका शॉर्ट वीडियो बन गया है। हर दिन करोड़ों वीडियो पोस्ट होते हैं, उसमें अपने को अलग दिखाने के लिए लोग रिस्क तक लेते हैं। ट्रेन के आगे से निकलना, ऊंची बिल्डिंग पर खड़े होकर शूट करना आम हो गया है। इसमें जान का खतरा होता है। ऐसा सिर्फ वीडियो वायरल करने के लिए होता है, जबकि यह खतरनाक है। साथ इसमें सक्सेस नहीं या कम मिलने युवा डिप्रेशन में भी जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि शॉर्ट वीडियो बनाने में कोई बुराई नहीं, लेकिन उसके लिए ट्रेनिंग ले फिर काम करें। मशहूर होने के बाद वहीं आगे बढ़े हैं जिन्होंने किसी स्किल पर काम किया। रिस्क वाले वीडियो आपको एक दो बार हिट करा सकते हैं, लेकिन हमेशा नहीं। इसके अलावा इससे जान को भी खतरा रहता है। अगर बड़ा प्रोजेक्ट है और स्टैंड जरूरी है तो एक्सपर्ट को लेकर ही शूट करें। रेलवे ट्रैक और ऊंचाई वाली खतरनाक जगहों पर इस तरह के वीडियो शूट नहीं करें तो बेहतर है। सात महीने पहले ही हुई थी शादी। नदीम के परिवार से मिली जानकारी के अनुसार नदीम और जैनब की शादी सात महीने पहले ही हुई थी। दोनों ने लव मैरिज की थी और वह साथ में काफ़ी खुश थे। रात में दोनों घूमने जाने की बात कहकर निकले थे और देर रात परिवार को इस हादसे के बारे में जानकारी हुई। परिवार के लोगों का कहना है कि उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि रात के अंधेरे में इतनी दूर वह पैदल क्यों गए। बुधवार रात को तीनों के शव घर से करीब ढाई किमी दूर रेलवे ट्रैक के पास मिले। मरने वालों में पति पत्नी भी शामिल, तीसरा शख्स दोस्त था। परिवार के लोगों ने रील बनाने की बात को किया है खारिज। लोकल पुलिस हर पहलू से कर रही है इस मामले की जांच। मौके से मिले मोबाइल का डेटा रिकवर होने के बाद साफ हो सकेगी रील बनाने की बात। नदीम शकील जानकारी के अनुसार शकील और नदीम पायलट ने अपने बयान में तीनों के ट्रैक पर दोनों ट्रक चलाते थे और आपस में दोस्त वीडियो बनाने की बात कही है। हालांकि थे, जबकि जैनब नदीम की पत्नी थी। तीनों इस पर परिवार सवाल उठा रहा है। उनका कहना है कि अगर वे रील बना रहे होते तो उन्हें ट्रेन की आवाज़ जरूर सुनाई देती और वह ट्रैक से हट जाते। उन्होंने पुलिस की थ्योरी पर सवाल उठाए हैं। वाला वीडियो बना रहे थे, इस दौरान वह ट्रेन की चपेट में आ गए। हालांकि पुलिस दूसरे पॉइंट की भी जांच कर रही है। परिवार मोबाइल मिला है जो टूट चुका है। डट जैनब के पास कोई मोबाइल ही नहीं था। अभी तक पुलिस को जितनी जानकारी रिकवरी का प्रयास कर रहे हैं ताकि पता। हालांकि इस मामले में ट्रेन के लोको मिली है, उससे लग रहा है कि तीनों स्टंट चल सके कि वे रील बना रहे थे या नहीं। के अनुसार उनके पास मोबाइल नहीं था। वहीं पुलिस का कहना है कि मौके से मुशाहिद कॉलोनी में रहते थे। बुधवार रात तीनों के शव घर से करीब ढाई किमी दूर रेलवे ट्रैक के पास मिले। शकील के भाई नफीस ने बताया कि उनके भाई को फोटो और वीडियो बनाने का शौक नहीं था। इसके अलावा नदीम के परिवार के अनुसार स्टेंट वीडियो बनाने का अदशा।